नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का दोस्तों बड़ी सादड़ी के बाचिंदों के लिए खुशकबरी आ चुकी है 31 जुलाई को ट्रेन का उदगाटन होने वाला है जो रूट करीब 5 साल से बंद पड़ा था उस पर अप फिर से ट्रेन की सिटी गुजने वाली है जो उदगाटन विशेश गाड़ी है वा बड़ी सादड़ी से शाम को साड़े चार बजे के करीब प्रस्थान करेगी जो की बीच के सभी स्टेशनों पर इस्टापेश लेते हुए उदेपूर रात आठ बजे के करीब पहुचेगी और इस शुबावसर पर चित्तोडगर के सांसत श्री सीपी जोशी जी के साथ में रेल मंत्री जी श्री अश्विनी वेशनव जी के भी उपस्तित होने की पूरी संभावना है और उन्होंने इस कारीकरम के लिए विशेश तोर पर हामी पूर्व में भरी थी तो यहाँ काफी खुशी की बात सामने आ रही है बीच के सभी स्टेशन जिन पर यहाँ ट्रेन इस्टापेज लेगी वहाँ पर करीब एक मिनिट का हाल्ट दिखाया गया है उदगाटन विशेश का लेकिन जो ट्रेन है उसका स्वागत छेतरवासी जगे जगे पर करने वाले हैं तो इस इस्तिती में यहाँ ट्रेन अधिक विराम सभी स्टेशनों पर लेगी कुल नो कोच की यहाँ ट्रेन चलाई जाएगी जिसमें साथ जनरल कोच और दो SLR कोच होंगे और डीजल इंजन के साथ में इस ट्रेन को चलाया जाएगा और जो नियमीत सेवा है वह एक अगस्त से शुरू होगी बड़ी साधड़ी से इसका टाइम टेवल लगभग वही है जो पूर्व में सामने आया था सुभे 6 बजे के करीब यहां बड़ी साधड़ी से चलेगी और रास्ते के स्टेशनों बनसी बोहेडा, कानोड, भिंडर, खेरोदा, वललब नगर, मावली जंक्षन आधी पर होते हुए उदेपूर यहां सुभे 9 बजे के करीब पहुच जाएगी तो अधिक से अधिक संक्या में लोग इसका स्वागत करने के लिए कल मुझूद रहेंगे तथा हम भी विशेश नजर इस पर बनाए रखेंगे और आपको इसका कवरेज उपलब्द कराने की पूरी कोशिश करेंगे इस ट्रेन का नंबर रहेगा जो रेगुलर ट्रेन है उसका 096 11 उदैपूर से बड़ी साधड़ी के बीच में चलने वाली ट्रेन का नंबर रहेगा तो यह अब बिल्कुल जाहिर हो चुका है कि इस ट्रेन का उदगाटा 31 तारिक को किया जाएगा मानने रेल मंत्री जी के द्वारा और छेतर के लोगों को जो लंबे समय से रेल सेवा से दूर थे फिर से ट्रेन की सोगात प्राप्त होने वाली है तो इस खुशी के मौके पर हम छेतरवासियों को शुब कामनाय देते हैं तथा अधिक से अधिक वेलोग ट्रेन का उप्योग करें ताकि भविश्च में रेलवे और भी ट्रेन इस ट्रेक पर चलाने है तू मजबूर हो जाए इसलिए जरूरी है कि इस ट्रेन को अधिक से अधिक रिस्पॉन्स मिलना चाहिए क्योंकि जैसा कि लोगों की इच्छा थी कि सुबह के वक्त बड़ी साधरी से उधैपूर के लिए ट्रेन चले तो ऐसा ही हो रहा है तो यदि एको ट्रेन उनको दोपहर के वक्त भी चलवाना यदिवे चाहें तो इसके लिए अधिक से के लिए प्रसारित करने की पूरी कोशिश करेंगे इसलिए हमारे चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें आप सभी का धन्यवाद